जी कहिए? जी मेडम जी, मुझे पैसे चाहिए थे क्या बात है? कोई नया ट्रेंड चला है क्या? हाजकल बिखारी भी घर पे राके भी बांगने लग गए चल चलो, जाओ यहां से, खुले निया मेर पस मेडम जी मुझे खुले पैसे नहीं, पूरे 50,000 रुपे चाहिए क्या? पचास हुजार रुपे? पागल होगी हो क्या? कोई पागल ही होगा, जो किसी अञजान को 50,000 रुपे देगा देखे मेडम जी, मैं अनजान नहीं हुँ, मेरा नाम कवीता है और मैं राजसान से आयो, आपके पती न मुझे बहुत अच्छे से जानते है क्या? हकाश तो मैं जानते हैं? हाँ मेडम जी, वो मुझे बहुत अच्छे से जानते है बुलाईए अपने पती को, वो पैचान जाएंगे मिरको हकाश तो अभी घर पे नहीं है, ओफिस गए है, शाम तक आ जाएंगे, तुम तब आना अरे नहीं नहीं मैडम, प्लीस आप समझने की कोशिश करिए, देखे मुझे पैसो की बहुत ज़्यादा जोरत है एक काम करें ना, आप एक बार ही अपने पती को फोन लगाएं ना, और उनको बताएं कि कवीता आईए राजिस्तान से, देखना वो आजाएंगे जल्दी से, प्लीस मैडम जी ठीक है, तुम यहीं रखो, मैं बात करकर आती हूँ एश हेलो हेलो अकाश हरे भार कोई बिखारन से लेड़की आई है, अपना नाम कवीता बता रही है, और बोड यहीं वो राजिस्तान से आई है और तुम्हे जानती है, पता नहीं क्या-क्या हाँ है, मैं उन्हें बहुत अच्छी से जानता हूँ, तुम्हें एक काम करो, उन्हें अंदर बुला के चाय नास्ता दो जब तक मैं आता हूँ हो, हेलो, मैं किशों खिलाने पिलाने नहीं वाली, समझे, तुम्हें आके अपने खुदी देखो आरे, कम से कम तुम उन्हें अंदर बुला कर तो बिठाओ, मैं जब तक आ रहा हूँ हज़े, ठीक है एक काम करो, आओ अंदर अरे, कवीता दीदी, कैसे हैं आप, और आपको इतने दिनों बात मेरी याद कैसे आई भाया, आपने मुझे पैचान लिया हाँ, हाँ, एक काम कर ये, अब बैठी एक काम करो है, तुम जाके चाई नास्ता लियाओ क्या बात है दीदी, आप बहुत परिशान लग रही है बात क्या है, बताईए भाया, मेरी मा की तब्यत बहुत जादा खराब है और डॉक्टर ने पूरे एक लाग का कर्चा बताया मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं क्या करूँ मैंने अपने कान के जुंके बेच के पचास हजार पे का इंतिजाम तो कर लिया पर मेरे पचास हजार पे कम पड़ रहे हैं मेरी मदद खर दीजी, प्लीज दिवी, आप टेंशन क्यों ले रही हो? मैं हूँ ना, मैं सब देख लूँगा मैं लेखे आता हूँ, आप यहीं बैठो एक काम करो, आप यह चाय पीओ जब तक मैं आता हूँ अकाश, ये तुम क्या कर रहे हो? तुम पागल हो गयो क्या? चो उस बखारन को पचास हजार रुपे दे रहे हो? हैश, अभी तुम सच नहीं जानती कविता दीदी ने मेरी तम मदद करी थी जब मुझे मदद के सबसे ज़्यादा जरूरत थी अरे तुम मैं कम मना कर रहे हूँ कि उसके मदद मत करो लेकि निक्ता सरा पैसे देने के क्या जूरत है? हरे उसको इतनी ही जरूरत है तो उसको 5,000 दे दो जादा से जादा 10,000 दे दो हरे इतने पैसे देने के क्या जूरत है? अपना घर नहीं है क्या? हैश उने 50,000 रुपई के ज़रूरत है क्योंकि उनकी मा बिमार है तुम्हें ऐसा इसलिए बोल रही हो क्योंकि तुम्हें अभी सच नहीं पता है हाँ तो बताईए उस पिखारन के लिए इतनी हंदर्दी क्यों तुम्हें सच नहीं पता है न इसलिए तुम्हें ऐसा बोल रही हो और तुम्हें सची जानना है ना तो मैं तुम्हें सच बताता हूँ तुम्हें याद है कि कुछ टेम पहले मैं राजिस्तान गया था वहाँ जब मैं ट्रेन से उतरा था तो किसी चोर ने मेरा पर्स मेरे सारे पैसे मेरा बैग सब कुछ चुरा लिया था मेरे पास कुछ भी नहीं था और मैं भूग के मारे मर रहा था और मुझे चलते चलते कभीता दीदी मिली जो वहाँ पे बैठे हुई थी और पता है उन्होंने क्या किया उन्होंने मेरी मदद करी उनकी एक सिर्फ सबजी की दुकान थी फिर भी उन्होंने मुझे घर आने के लिए हजार उपे दिये ताकि मैं चैन से अपने घर आ सकूँ वो अपने घर से खाना लेके आई थी अपने लिए उन्होंने वो खाना मेरे साथ बाट के खाया अरे जब अगर उन्होंने मेरे बुरे वक्त में मेरी मदद करी है तो अब तो मेरा कर्तववय बनता है na कि मैं उनके बुरे वक्त में उनकी मदद करूँ तो इस वज़े से मैं तुम्हारी एक भी बात नहीं सुनूंगा मैं उनकी मदद करके रहोँगा अकाष मुझे नहीं पता था कि उस कविता ने अमारी इतनी मदद की, जब तुम प्रॉब्लम में थे, जब मेरा पती प्रॉबलम में था, हथाँ उसने ईसका साथ दिया मैं समझ की हुँ, कोई बात नी हुआ तुम जा के उसको पैसे दे दो। उसको जितने भी पैसे की स्रथ है Kristin तुम उतने पैसे दे दोUCK अच्छा हुआ तुमने मेरी बाल समझने की कोशिश करी और तुम्हें समझ भी आया चलो आप उनके पास चलते हैं और उन्हें हम ये 50,000 रुपे देते हैं उन्हें इस पैसे की बहुत जरूरत है चलो कवीता दीदी ये लो 50,000 रुपे और आपको आगे कितने भी पैसे की जरूरत पड़ेना आप बस मुझे बिना हिचकिचाए एक कोल कर देना मैं आपको सारे पैसे भीज़ दूँगा ये लीजी रखिये भाया आपका बहुत बहुत दन्यवाद जब मेरी किसी ने भी मदद नहीं करी उस साइम पर आपने मेरी मदद करी बहुत बहुत शुक्रिया आपको देखके लगते कि शायद आज भी दुनिया में अच्छे लोग हैं पता नहीं ये हैसान मैं आपका कैसे उतारूंगी दिदी इसमें असान वाली क्या बात है ये तो बस मैंने अपने सारे पैसों में से कुछ पैसे आपको दिये हैं और आपने मुझे उस वक्त हजार रूपे दिये थे जब आपके पस खुद 1100 रूपे थे इसे पता चलता है कि सच्चा इंसान किसे कहते हैं जो कि आप हैं ठीक है भया धन्यवाद अब मैं चलती हूँ आज मुझे अपने पती पे बहुत गर्व मैसूस हो रहा है